श्री लिंग महापुराण के सातवें अध्याय में उत्तर भाग में भगवान विष्णु के अष्टाक्षर तथा द्वादशाक्षर मंत्र जप की महिमा में ऐत्रेय ब्राह्मण की कथा। ऋषिगण बोले, किस मंत्र के जप से प्राणी संपूर्ण संसारिक भय आदि से मुक्त हो जाता है और समस्त पापों से छूटकर परम गति प्राप्त करता है? किस जप के द्वारा मनुष्य अलक्ष्मी का त्याग करके लक्ष्मी युक्त हो जाता है? हे सूजी, ये सब आप बताइए। तो सूजी कहने लगे, पूर्व काल में पितामह ने महात्मा विशेष से इस विषय में जो बताया था, वे सब मैं सभी प्राणियों के कल्याण के लिए संक्षेप में बताऊँगा। आप सभी लोग जनार्दन, देवादिदेव, अजन्मा, कृष्ण, अच्युत, अव्यय, समस्त पापों को दूर करने वाले, विशुद्ध मोक्ष प्रदान करने वाले तथा ब्रह्मवादी विष्णु को प्रणाम करके मेरा वचन सुने। जो पुण्य कर्म करने वाला विद्वान मन वचन कर्म से पुरुषोत्तम को प्राप्त करके नमो नारायणाय इस मंत्र का जप करता है। सोते, जागते, चलते, बैठते, भोजन करते, आँखें खोलते तथा मूंदते नारायण का स्मरण करता है। भोज्य, पेय तथा ले पदार्थों का स्पर्श करते हुए नमो नारायणाय इस मंत्र से अभिमंत्रित करके उसे ग्रहण करता है। वह परम गति को प्राप्त होता है और सभी पापों से मुक्त होकर सदगति को प्राप्त कर लेता है। मुनि दुस्सह की पत्नी जो मेरे द्वारा अलक्ष्मी कही गई है, वह नारायण नाम को सुनते ही वहाँ से भाग जाती है। इसमें संशय नहीं है। और हे सुव्रतो, देवों के भी देव भगवान श्री कृष्ण की प्रिया जो लक्ष्मी है, वे उस मनुष्य के घर, क्षेत्र, आवास तथा शरीर में वास करती है। सभी शास्त्रों का सम्यक अनुशीलन करके और बार बार विचार करके यही एक निश्चय किया गया है कि सदा नारायण का ही ध्यान करना चाहिए। अनेक मंत्रों तथा व्रतों से उस मनुष्य को क्या प्रयोजन, क्योंकि यह नमो नारायणाय मंत्र सभी कामनाओं को सिद्ध करने वाला है। अतः हे विपेंद्रो, जो सभी समय नमो नारायणाय इस मंत्र को जपता है, वह बंधु बांधवों सहित विष्णु लोक को प्राप्त हो जाता है। हे मुनि श्रेष्ठो, अब आप लोग देव देव भगवान विष्णु के अन्य मंत्रों के महात्म्य का श्रवण करें। मैंने पूर्व काल में समस्त वेदार्थों को सिद्ध करने वाले बारह वर्णों से युक्त द्वादश आदित्य स्वरूप तथा सनातन मंत्र का अभ्यास किया था। उसी मंत्र का महात्म्य मैं आप लोगों को संक्षेप में बता रहा हूँ। किसी महामनीषी ब्राह्मण ने तपस्या करके किसी तरह एक पुत्र को उत्पन्न करके क्रम के अनुसार उसके सभी संस्कार संपन्न किए। यथा समय उसके उपनयन के पश्चात उस द्विज ने उसे अध्ययन कराया, किंतु वह कुछ भी नहीं बोल पाता था। उसकी जिहा किसी भी शब्द का उच्चारण नहीं करती थी। वे ऐत्रेय नामक बालक केवल वासुदेवाय इस मंत्र को निरंतर बोलता था। इससे वह द्विश्रेष्ठ बहुत दुखित हुआ। तब उसके पिता ने दूसरी स्त्री से विधान के साथ विवाह करके उससे विधि पूर्वक पुत्र उत्पन्न किए। वे पुत्र वेदों का अध्ययन करके सबके मान्य तथा संपत्ति युक्त हो गए। ऐत्रेय की वह माता इससे अत्यंत दुखित तथा शोकाकुल होकर उससे बोली, मेरी सोत के पुत्र संपन्न हैं तथा वेद वेदांग में पारंगत हैं। वे ब्राह्मणों से पूजित होते हुए अपनी माता को आनंदित करते हैं। एक तुम हो जो मुझ अभागिन को उद्यमहीन पुत्र उत्पन्न हुए। अब तो मेरा मर जाना ही श्रेष्ठ कर है। जीवित रहना किसी भी तरह ठीक नहीं है। माता के द्वारा ऐसा कहा गया, वे ऐत्रेय वहाँ से निकलकर यज्ञ मंडप में गया। उसके पहुँचते ही वहाँ उपस्थित ऋतिज्ञों को मंत्र अवगत नहीं हुए। उस ऐत्रेय के वहाँ स्थित रहने पर सभी ब्राह्मण मोहित हो गए। तब वासुदेव इस नाम मंत्र के कीर्तन से उसके मुख से मंत्रमयी वाणी निकलने लगी। ये देखकर उस विप्रों ने प्रणाम करके यथाविधि ऐत्रेय का पूजन किया। तत्पश्चात वहाँ पर यज्ञ देव स्वयं ही उपस्थित हुए। तब उस यज्ञ को पूर्ण करके उन विप्रों के द्वारा वह ऐत्रेय धन आदि से सम्मानित किया गया। उसने एक निष्ठ होकर छह अंगों सहित सभी वेदों का उस विप्र सभा में कथन किया। तब हर्षित होकर सभी ऋत्विक ब्राह्मण आदि तथा द्विजगण उनकी स्तुति करने लगे और सभी खेचर सिद्ध तथा चारण उनके ऊपर पुष्प वृष्टि करने लगे। हे द्विश्रेष्ठो, इस प्रकार यज्ञ संपन्न करके वह ऐत्रेय अपनी माता की पूजा करके विष्णु लोक चला गया। मैंने ये द्वादशाक्षर मंत्र का महत्व आप लोगों को बतला दिया। इसे पढ़ने तथा सुनने वालों के महापाप का नाश हो जाता है। जो मनुष्य इस अविनाशी द्वादशाक्षर मंत्र का नित्य जप करता है, वह भगवान विष्णु के अनुपम दिव्य तथा परम पद को प्राप्त होता है। पाप करने वाला भी यदि इस द्वादशाक्षर मंत्र ओम नो भक्ति वासुदेवाय के जप में तत्पर रहता है तो वह परम पद प्राप्त करता है, इसमें संदेह नहीं करना चाहिए। तो फिर हे सुव्रतो, जो लोग अपने धर्म में स्थित रहते हुए वासुदेव परायण हैं, उनकी बात ही क्या। वे महात्मा तो दिव्य स्थान विष्णु लोक अवश्य प्राप्त करते हैं।